असलाम वाले कुम दोस्तों आपका बेहत इस्तिकबाल है हमारी युट्व ऺअहनल में आझ मैं आपको बताने जा रही हूं महबत का जलाने वाला अमल जिहां आगर आप किसी से बे इंतहा महबत करते हैं और आप चाहते हैं कि वो भी आपसे बे इंतहा मुहबत करने लग जाए तो आपको ये अमल करना होगा इस अमल को हम जलाने वाला अमल इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें आपको एक फोटो चाहिए होता है और एक कागस चाहिए होता है तो इसको कैसे करना है ये जानने के लिए मेरे इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा मौलाना जी के बहुत सारे लोगों ने जो भी लोग हमें कॉल करते हैं मौलाना जी से बात करते हैं महबत हासल करने के लिए जब अमल मांगते हैं तो बहुत सारे लोगों को हमने ये अमल दिया और उन्हें इस से बहुत ही जादा फाइदा हुआ, उनका जो प्यार है, उनकी जो महबबत है, वो कुछ ही घंटों के अंदर अंदर उनकी जिन्दगी में वापस आ गई तो अगर आप भी चाहते हैं, अपनी महबबत को हासिल करना, चाहते हैं कि आपकी महबबत आपसे बे इंतहा महबबत करने लग जाए, तो आप इस वजीफे को कर सकते हैं, इसमें आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको उनका फोटो लेना होगा, जो की कागस पर आप प आपको लिखना है अपनी महबबत का नाम और उसके बाद आपको लिख देना है अपना नाम तो उनका नाम और अपना नाम लिखने के बीच में आपको एक प्लस का साइन लगाना है यानि जमा का साइन लगा देना है और उसके बाद उसको आपको सरकल बना देना है यानि उसक उसके बाद आपको उसके उपर एक अमल जो है वो दम करना होगा तो अमल क्या होगा अमल होगा या वाजदूत अल या वाजदूत अल या वाजदूत अल ये आपको बोलना है और उसके बाद फोटो के उपर दम कर देना है एक बाद का आपको और ध्यान रखना है कि ये वज और आपको पूरी तरह से इजाजत मिलेगी और आपका जो वजीफा है वो काम करेगा अगर आपको हफ्ते में किसी भी दिन आप इसे कर सकते हैं लेकिन साथ से ग्यारा के बीच में करना है आपको बोलना है या वाजदूत अल और उसके बाद कागस पर जो आपने नाम लिखा हुआ है उसके उपर भी दम करें और जो फोटो है फोटो पर भी दम करें इसके बाद आपको क्या करना है जो कागस पर नाम लिखा था उसे आप फोल्ड कर लें और उसके बाद फोटो के उपर उसे रख दें अब आपको फोटो और कागस दोनों को जलाना है तो आप एक प्लेट ले ले या कोई भी बरतन ले ले और उसके बाद उसमें रखकर इन दोनों चीजों को जला दें जब आप इने जलाएंगे तो जलाने के बाद इसकी राक जो आएगी राक को भी आपको फेकना नहीं है इस बाद का ध्यान रखें कि आपको पंखा बंद करके ये काम करना है जिसे जो राक है वो उड़े ना हवा में पूरी राक आपको इकठी कर लेनी है और उसके बाद आपको अपने एरिया में जहां पर भी आप रहते हैं आपको मिट्टी मिल जाए, तो आपको थोड़ी सी मिट्टी महां से लेनी है, और इस राख के अंदर मिला देनी है। इसके बाद आपको इस पूरी राख और मिट्टी को अच्छे से एक जगे एक आगस में फोल्ड करके रख लेना है। इस पुडिया को जिसके अंदर आपने राख और मिट्टी रखी होगी इसको आपको अपने घर में किसी जगे पर छुपा कर रख देना है यकीन मानिये दोस्तों ये वजीफा अगर आपने एक बार कर लिया तो आपकी महबत आपके लिए इतना जादा तड़कने लग जाएगी कि वो आपके बिना कहीं नहीं रह पाएगी तुरंट आपके पास उनका फोन आएगा और वो आपसे मिलने के लिए समय मांगने लग जाएगी ये आप वजीफा एक बार करके देखिए आपकी जिन्देगी बिलकुल बदल जाएगी एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जब आप इस वजीफे को कर रहे होगे तो आपको वजू कर लेना है साफ कपड़े पहन लेने है उसके बाद ही से करना है और दूसरी बात जब आप बाहर से मिट्टी लेकर आएंगे उसके बाद जब आप इसे रखेंगे अपने घर में उसके बाद फिर से आपको वजू करना है और उसके बाद अपने कपड़े चेंج कर लेन जो भी कपड़े आपने पहने थे उन्हें बदल कर आपको दूसरे कपड़े पहन लेने है और इस वजीफे का असर तुरंथ होता है तुरंथ ही आपकी महवथ आपकी जिन्दगी में वापस आ जाएगी तो दोस्तों ये तो था हमारा वजीफा अगर आपकी कोई और प्रॉब्लम हो अगर आप किसी और प्रॉब्लम का हल चाहते हो तो आप हमारे नंबर पे कॉल करके मौलाना जी से बात कर सकते हैं हमारा नंबर आपको स्क्रीम पर नजर आ रहागा उस नंबर पे कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में शब बाखेर